हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आए हैं संकटा माता की पूजा में। तो देखिए, संकटा माता के लिए लड्डू बन रहे हैं कि चावल के लड्डू हैं और इसमें चीनी, चावल, दूध, मेवा, घी सभी कुछ डालकर लड्डू बनाए जाते हैं। ये माता जी का प्रसाद है जो कि बनाया गया है, बनाकर तैयार किया जा रहा है। चौदह महिलाएं हैं, सारी सुहागने महिलाएं आई हुई हैं और सबको पूजा में बुलावा दिया गया है, तो सभी लोग पूजा के लिए आई हैं और लड्डू बनकर तैयार होने वाले हैं। पूजा की तैयारी चल रही है। अभी कुछ लोग आ चुकी हैं और कुछ लोग अभी आई नहीं हैं। जब तक सब लोग आएंगे तब तक ये प्रसाद बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए, इसमें मेवा भी पड़ता है और ये प्रसाद खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी रहता है। माता जी का भोग इसी तरह के लड्डुओं से लगता है। ये लड्डू चावल के बनते हैं फ्रेंड्स। शायद आप लोगों को पता हो संकटा माता की पूजा में प्रसाद कैसा होता है। तो संकटा माता की पूजा में चावल का ही भोग बनता है। चावल के लड्डू इसी तरह से बनाए जाते हैं। ये छोटे लड्डू बन रहे हैं जो कि माता जी की चौकी पे रखे जाएंगे और जो बड़े-बड़े लड्डू बन रहे हैं वो सारे लड्डू सभी सुहागनों के आंचल में दिए जाएंगे। हमारे पड़ोस में शादी थी, आपने देखा होगा हमारा Vlog, हमने शादी का Vlog आपको दिया था। तो उन्हीं के यहाँ संकटा माता की पूजा है, क्योंकि उनके घर में बेटी की शादी हुई थी और बेटी अपने ससुराल से वापस आई है, तो उनकी मम्मी ने ये पूजा रखवाई है और हम सब लोग पूजा में आए हुए हैं। ये पीढ़े के ऊपर माता जी की प्रतिमा बनाई जा रही है, संकटा माता की प्रतिमा। इसी तरह हम लोग चौकी पे बना लेते हैं या पत्थर के पीढ़े पे हम लोग बनाते हैं। हमारे यहाँ इसी तरह से संकटा माता की पूजा की जाती है और ये जो प्रतिमा बनाई जाती है ये देसी घी से बनती है। तो यहाँ पर माता जी की पांच प्रतिमा बनाई जाती हैं, छोटी-छोटी सी, पांच बनाइए या सात बनाइए, छोटी-छोटी सी प्रतिमा बनाई जाती है और इन्हीं के ऊपर हम लोग पूजा पाठ करते हैं। पूरा चढ़ावा इन्हीं पे चढ़ाया जाता है। चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, फूल, धूप दीप सब कुछ हम लोग इसी पाटे पे ही करते हैं, या तो लकड़ी का पाटा हो या तो पत्थर का पीढ़ा हो, इसी पे हम लोग पूजा पाठ करते हैं। इस पूजा में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, बहुत सब लोगों को अच्छा भी लगता है, सब लोग बहुत खुश भी रहते हैं। और ये पूजा अच्छे दिनों में ही होती है। अब कुछ दिनों के बाद अच्छे दिन ख़त्म होने वाले हैं, तो इन्होंने सोचा कि जल्दी से हम पूजा रखवा देते हैं माता जी की। आज शुक्रवार था तो इसलिए अच्छे दिन भी चल रहे थे, लेकिन अगले शुक्रवार तक दिन अच्छे नहीं रहेंगे और पूजा पाठ भी बंद हो जाएगा, तो इसीलिए इन्होंने संकटा माता की पूजा रखवाई है। और इसके बाद ये रखवाएंगी दुरदुरिया की पूजा, वो वीडियो भी हम आपको देंगे। तो देखिए सुहाग का सारा सामान इसी पाटे पे ही चढ़ाया जा रहा है। लड्डू भी चढ़ा दिए गए हैं छोटे वाले जो बने थे, और फूल, सिंदूर, गौरी माता सब कुछ इसी पाटे के ऊपर ही किया जाएगा। दो कलश भी रखे गए हैं। ये बेटी है इसकी शादी थी, देखिए ये भी अपना सुहाग का सारा सामान माता जी के लिए चढ़ा रही हैं और फूल भी चढ़ा दिए हैं इन्होंने। और इनकी मम्मी ने भी पूजा कर ली है। जो घर के मेन मेंबर होते हैं सबसे पहले वही लोग पूजा करते हैं। तो ये इन दोनों की पहली पूजा हो चुकी है और अब सारी महिलाएं एक एक करके माता जी की पूजा करेंगी और माता जी से आशीर्वाद भी लेंगी। इसी क्रम से हमारे यहाँ संकटा माता की पूजा होती है फ्रेंड्स। पूजा होने के बाद कहानी कही जाती है। कहानी सुनने के बाद सभी लोग माता जी की आरती करती हैं। आप लोगों को हमारी ये संकटा माता की पूजा के वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ये देखिए डबल पूजा हो रही है, दोहरी पूजा की जा रही है, इसलिए दो कलश भी रखे गए हैं। माता जी की आरती भी हो गई। बोलिए संकटा माता की जय।